आज मैं आपको लेकर जा रही हूँ चान्नी चोक पुरानी दिल्ली किनारी बजार की मार्किट में जहांपर की अंदर जाकर एक गोलगपे वाले भहिया बैठते हैं और उनके गोलगपे बहुत ही टेस्टी होते हैं किनारी बजार जहां पर आपको लेस, कपड़ा वगएरा ये सब कुछ डेकोरेशन की चीजे मिलती है वहाँ पर तो वो जो गली में अंदर जाके गोल गप्य अले भई है बैठे है ना उनके गोल गप्य आज मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरह के होते हैं पैशल चल रही हूँ आप लोगों के लिए तो वीडियो को पूरा देखिएगा लाइक करिएगा शेर करिएगा फोलो करिएगा पेज को और ज्यादा से ज्यादा शेर करिएगा तो चलिए चलते हैं चाहँदी जोग कौन कौन ची कुल्फी भी है के सर पिस्ताब अदाम यह रब्री है यह कला गंद है यह मिल्केक है काफी पुरानी दुपाने भी आपके तुमसाथ पुरानी जौब है कि अधार कि किनारी बजार में यह एक गोलगप्य की दुकान है गली में और बहुत ही मश्यूर है मैंने बहुत वर खॉय है कुन से दुकान नाम किया पदमचाट वंडार किनारी कॉर्णर पदमचाट् और इनके गोलगपव यह बहुत ही टेस्टी होते हैं बहुत कितनी साल पुरानी दुकान है। पचास साल से उपर पुरानी दुकान है। यह क्या है भी बल्ले यह भी दाल के दाहिं भले यह पापडी चाट और यह क्या है मौंग की दाल के कलमी बड़े और यह है गोल गपे और यह है चटनी मीठी बीच में फ्रूट डला हुआ और यह ठंडा ठंडा पानी तीखा सा गोल कपे का और क्या अब यह इसमें ये देखिए ये चने ये जो स्टफिंग होती है गोल गपो की उसके लिए है सब कुछ और ये दहीं भले के लिए दहीं एकदम गाड़ा गाड़ा बढ़िया ही लाके दिखाना जरा कितना गाड़ है ये देखिए अपने दुकान का नाम भी एक बार दुबारा बताओ दुका और ये इस तरीके से इनके बिल्कुल सामने ओपोजिट इस तरीके से लेस गोटा पट्टी वगरा की दुकान भी है तो आप लोग आईए और यहां पर जरूर खाईए तो मैं तो खाने लगी हूं गोल गपे बहुत टेस्टी लग रहे हैं कि और जब भी आती हूं खाती ज अब गिला कि इसमें रख देता हूं मैं तो यह इनों नहीं यह देखिए गोल गप्ते में स्टेपिंग कर रहे हैं चटनी राल रहे हैं और यह है पानी थंडा सा एक दम पकड़ना माई बदेख सब्सक्राइब कि कोकश हां एक देख सब्सक्राइब है थेंड़ें आया मुट्राइब को साव नियुक्त बारवाय थेंगशा भी प्रीरे नियुक्त आति जिए अला इत्क्तिक्ट कर दोई खिए फिर दूपलपा सब्सक्कित नेयुक्त उबुम जीए थेंए। वीडियो को में बंद कर रही हूं और आप लोग यहां पर किनारी बचा रहा हैं तो इनके चाठ पापड़ी बदले गोलगपे जरूर खाएं